सर ये हो जाएगा तो उसे छोड़ देंगे। बिल्कुल बच्चे जवाब भी दे रहे हैं। चलिए यहाँ से क्या हटाना, पढ़ते हैं। कहता है on 1997 R purchase a plot, एक जमीन खरीदा 4 लाख रुपए का, 2021 में बेच दिया 24 लाख रुपए का, and paid brokerage 2%। Sale कहता है कि sale consideration, out of sale consideration invest. बोला भैया जो भी पैसा हमने, पैसा आया इतना इन्वेस्ट कर दिया construction of residential house which completed before, मतलब तीस छः थर्टी जून 2022 में हमने कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर दिया है sir. Compute the taxable capital gain mister R assessment year 22-23, assume आपका क्या एनी, कहता है कि assume that does not on any other residential house fair market value. अब बताइए, अच्छा सबसे पहले बताएँ कौन बच्चा बताएगा इसके अंदर आपको जवाब देना है कि इसमें एग्जेम्पशन कौन सा मिलेगा, बताइए कौन सा एग्जेम्पशन मिलना है। कमेंट में सभी बच्चों का जवाब आना चाहिए, इतने सारे बच्चे हैं लाइव क्लास में। पारस जैन का कहना है, लक्ष्य का कहना है सर 54F, पारस जैन का भी यस सर। यहाँ पे एग्जेम्पशन जो मिलेगा, एग्जामिनर बहुत शार्प माइंडेड है, वो चाहता है कि आप 54 लो, लेकिन हिंट भी दे रहा है साथ के साथ। यहाँ पे इसने प्लॉट की बात करी है, रेजिडेंशियल हाउस नहीं है ये। पिछले वाले सवाल के अंदर प्लॉट लिया या कुछ भी लिया, बनवा के बेचा है इसने। आप प्लॉट ले लीजिए कोई बात नहीं है, उस पर घर बना के बेचिए तब आएँगे आप 54 के अंदर। और प्लॉट लेके अगर आपने प्लॉट बेच दिया, that is not a sold residential house, वो तो आपने जमीन बेचा है। तो सर यहाँ पे एक जमीन बेच के आपने, यानी अदर देन रेजिडेंशियल हाउस को सोल्ड करके क्या खरीदा, एक रेजिडेंशियल। और सवाल में एक हिंट भी दे रहा है कि इससे पहले कोई हाउस ही नहीं है। तो सर ये 54, शायद ये सवाल किया ही नहीं किया, मुझे याद नहीं है। अच्छा करा ये सवाल, करवा रखा है, शायद मैंने करवाया होगा।
हाँ ये मैंने चेंज तो करा होगा क्योंकि मुझे कुछ आंसर को वेरीफाई करना था। करवा रखा है ये 54 एफ से मुझे याद आया, करवा रखा है पुरानी वीडियो में, हर किसी से हो जाएगा, डन बोल दीजिए तो मैं अगले क्वेश्चन पे चलूं। हो जाएगा ये क्वेश्चन? नहीं नहीं, देखो कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर 54 एफ की तो ये कंडीशन है कि घर होना चाहिए, एक घर होना चाहिए ये कंडीशन नहीं है, एक से ज्यादा घर नहीं होना चाहिए ये कंडीशन है, दोनों में फर्क है। 54 एफ कहता है कि भैया आप कोई भी एसेट्स बेचिए और एक घर खरीदिए, लेकिन इससे पहले एक घर आपका हो सकता है। यानी अगर कोई बच्चा कह रहा है कि सर मैंने एक प्लॉट बेचा, मैंने गोल्ड बेच दिया, मेरे पास घर है ही नहीं, तो क्या मैं रेजिडेंशियल हाउस के लिए एग्जेम्पशन बिल्कुल ले सकते हो। आपके पास मिनिमम वन हाउस होना चाहिए और मैक्सिमम सॉरी मिनिमम कुछ भी नहीं हो सकता और मैक्सिमम वन हाउस होना चाहिए। यानी 54 एफ क्या कहता है, यहाँ पे देखिए, क्या इसके पास कोई घर था पहले से? नहीं था। कहता है कि does not own any other residential house, कोई है ही नहीं इसके पास। अगर कहता इसके पास वन हाउस है तब भी 54 एफ एग्जेम्पशन के लिए मिल जाता। तो सिंपल सी बात है, पहले बताइए क्वेश्चन हो जाएगा, हो जाएगा या नहीं होगा? डन। चलिए एक क्वेश्चन और, आपका टेस्ट ले ले, ब्रोकरेज माइनस करेंगे 2% निकाल के सेल में से, और ऑल्दो ये क्लास में करवाया हुआ क्वेश्चन है, अब याद तो देखो रजिस्टर ओपन करोगे तो मिलेगा। अब ये सवाल आपको एक दिया जाता है, 2 मिनट आप पढ़िए फिर मैं करके दिखाऊँगा।